तो welcome back दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। तो हर रोज की तरह आज की भी जो टेक न्यूज़ है वो क्वाइट इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो पूरा टेक न्यूज़ जरूर वॉच करके आना, आपको जरूर मजा आएगा। दोस्तों अपकमिंग स्मार्टफोन्स की मैं बात कर लूँ तो अक्टूबर का मंथ आज से स्टार्ट हो गया है। तो इस मंथ भी काफ़ी सारे फ्लैगशिप स्मार्टफोन लॉन्च होने वाले हैं। एंड लावा की तरफ से Lava Agni 2 का सक्सेसर यानी Lava Agni 3 इसी मंथ आने वाला है। इनफैक्ट इसकी लॉन्च डेट भी कंफर्म हो चुकी है, फोर्थ अक्टूबर को इसे इंडियन मार्केट में लॉन्च किया जाने वाला है। साथ में इसका जो लैंडिंग पेज है वो भी लावा के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका है। जो टीजर बाहर आया है उसमें आप क्लियरली देख सकते हो कि पीछे की तरफ एक तो स्क्वायर्ड कैमरा लेआउट इसमें आपको दिख रहा होगा। साथ में इसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर होने वाला है विथ OIS support, जो कि क्लियरली इमेज में आपको नजर आ रहा होगा। साथ में लावा ने यह भी कंफर्म कर दिया है कि इसमें प्रोसेसर के तौर पर Dimensity 7300X chipset देखने को मिलने वाला है, जो कि देखा जाए तो एक परफॉर्मेंस पैक्ड या प्रोसेसर है। इसका जो पीक कोर्स है वो 2.5 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है। एंड इसके अलावा इसका जो अंततः स्कोर है वो लगभग सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड प्लस देखने को मिला है। तो अगर कंपेयर किया जाए Snapdragon 7s Gen 2 chipset से तो उसका यह कंपटीटर होने वाला है। तो ओवरऑल Dimensity 7300X chipset के साथ जो परफॉर्मेंस है वो बेटर होने वाली है। इसके अलावा 20% मोर FPS आपको गेमिंग में देखने को मिलने वाला है। तो पावरफुल प्रोसेसर तो डेफिनेटली है ही। एंड यह LPDDR5 साथ में UFS 3.1 storage type को भी सपोर्ट करता है। तो अभी फिलहाल Lava Agni 3 के स्पेसिफिकेशन ऑफिशियली रिवील नहीं हुए हैं, लेकिन प्राइस की अगर बात की जाए तो अंडर 30,000 के आसपास इसे लॉन्च किया जा सकता है। पिछला जो Lava Agni 2 लॉन्च हुआ था तो उसका जो eight plus two fifty six G B storage था वो लगभग 22,000 के प्राइस कैटेगरी में लाया गया था, जो कि काफी सक्सेसफुल भी हुआ है। एंड Lava Agni 2 5G को Dimensity 7050 चिपसेट के साथ लाया गया था। इसके अलावा दोस्तों अपडेट्स ये भी है कि आईफोन 15 प्रो सीरीज में जैसा एक्शन बटन प्रोवाइड किया गया था तो Lava Agni 3 में भी एक्शन बटन देखने को मिल सकता है। एंड पीछे की तरफ इसमें ट्रिपल ईयर कैमरा का सेटअप भी होने वाला है। तो अच्छे चेंजेस Lava Agni 3 में होने वाले हैं। अगले कुछ दिनों में स्पेसिफिकेशन रिवील हो ही जाएगा, आगे इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। लेकिन आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कितने लोग लावा के स्मार्टफोन यूज़ करते हो। इसके अलावा दोस्तों अमेजोन एंड फ्लिपकार्ट पर सेल चल रहा है, तो जो लोग अंडर 25,000 के प्राइस कैटेगरी में एक बेटर डील ढूंढ रहे हो तो मैं आपको बोलूंगा कि जिन लोगों का पर्पज ज़्यादातर गेमिंग है तो वो POCO F6 को जरूर से चेकआउट कर सकते हो। फ्लिपकार्ट पर अभी इसका जो प्राइस है eight plus two fifty six G B storage की वो अराउंड 22,000 के आसपास है। एंड इसमें आपको UFS 4.0 का स्टोरेज टाइप भी मिलने वाला है। साथ में इसे Snapdragon 8s Gen 3 chipset के साथ लॉन्च किया गया है। तो ओवरऑल इसमें जो परफॉर्मेंस है स्पेशली गेमिंग वो बेटर होने वाली है। तो गेमिंग वाइज आप POCO F6 को जरूर से सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए तो realme GT 6T को आप जरूर से सिलेक्ट करना। इसका जो प्राइस है वो लगभग 25,500 के आसपास अमेजॉन पर होने वाला है। एंड इसे Snapdragon 7 plus Gen 3 chipset के साथ लॉन्च किया गया है। साथ में ओवरऑल जो इसका कैमरा है वो भी बेटर होने वाला है एंड अच्छी डिस्प्ले के साथ इसे लॉन्च किया गया है। तो ओवरऑल एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए तो realme GT 6T की तरफ आप जरूर से देखना। साथ में जिन लोगों का बजट थोड़ा सा और कम है एंड OnePlus का स्मार्टफोन लेना चाहते हो, 22,000 के प्राइस कैटेगरी में OnePlus Nord CE 4 भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि एक तो इसे Snapdragon 7 Gen 3 chipset के साथ लॉन्च किया गया है, साथ में 5500 mAh की बैटरी भी इसमें होने वाली है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस के साथ इसमें आपको बैटरी कैपेसिटी भी अच्छी प्रोवाइड की गई है। तो अमेजॉन पर इसका जो प्राइस है वो फिलहाल कम है, eight plus one twenty eight G B storage की मैं बात कर रहा हूँ। एंड ध्यान रखना कि तीनों ये स्मार्टफोन के जो मैंने प्राइस बताया है वो बैंक ऑफर्स मिलाकर है, तो बाद में मुझे आप कमेंट में मत बोलना कि भाई प्राइस तो अभी ज़्यादा ही है। अगर आपके पास SBI का कार्ड्स है तो अमेजॉन पर टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट आपको इस सेल में देखने को मिलने वाला है। तो 25,000 के प्राइस कैटेगरी में इन तीनों स्मार्टफोन को आप जरूर से चेकआउट कर सकते हो। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो वो वीवो की तरफ से निकल के आ रही है। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया कि इस मंथ काफ़ी सारे फ्लैगशिप स्मार्टफोन लॉन्च होने वाले हैं, तो उनमें Vivo X200 series भी होने वाला है। इसकी भी ऑफिशियल लॉन्च डेट कंफर्म हो चुकी है। फोर्टीन अक्टूबर को इसे चाइना मार्केट में लॉन्च किया जाएगा। साथ में इसका ऑफिशियल इमेज भी बाहर आ चुका है। इसमें टोटल चार कलर ऑप्शन दिखने वाले, एक तो ब्लैक, ब्लू, इसके अलावा white and titanium colour option में इसे लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा अगर मैं इसके ओवरऑल डिजाइन की बात कर लूँ तो इसमें आप क्लियरली देख सकते हो कि डिजाइन में थोड़े से चेंजेस किए गए हैं। स्पेशली इसके आप बेजल्स को नोटिस करो वो थिन हो गए हैं एंड फ्लैट डिस्प्ले इसमें होने वाली है। वहीं पर जो 200 Pro है उसमें कर्व डिस्प्ले देखने को मिल सकती है। बाकी जो ओवरऑल कैमरा पीछे का जो डिजाइन है वो बिल्कुल Vivo X100 series के जैसा ही है। इसमें पीछे की तरफ एक तो सर्कुलर कैमरा मॉड्यूल होने वाला है जिसमें क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा। एंड अपडेट्स आ रही है कि Vivo X200 Pro में सोनी का I M X nine two one sensor देखने को मिल सकता है एज ए टेलीफोटो कैमरा। तो स्पेशली आप जानते हो कि वीवो का जो एक्स सीरीज है वो पॉपुलर भी होता है कैमरा को लेकर ही, तो X200 series का भी कैमरा काफी बेटर होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों Vivo X200 series में तीन स्मार्टफोन लॉन्च होने वाले, एक तो Vivo X200, साथ में X200 Pro and तीसरा X200 Pro Mini को लॉन्च किया जाएगा। तो globally next year X200 and X200 Pro launch होने वाले हैं। एंड जो X200 Pro Mini है इसके रिगार्डिंग लीक्स आ रही है कि इसे केवल चाइनीज मार्केट में ही लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं इसके प्रोसेसर की बात कर लूँ तो Vivo X200 series को Dimensity 9400 चिपसेट के साथ लॉन्च किया जाने वाला है। तो यह एक फ्लैगशिप चिपसेट है। एंड अपडेट्स आ रही है कि ओवरऑल जो इसका अंतुतु स्कोर है स्पेशली Vivo X200 Pro में अराउंड 30 लाख प्लस देखने को मिली है। तो इससे आप समझ सकते हो कि ओवरऑल जो इसकी परफॉर्मेंस है वो बेटर होने वाली है। एंड इसी month Oppo Find X8 series को भी लॉन्च किया जाने वाला है जिसमें बिल्कुल सिमिलर Dimensity 9400 चिपसेट होने वाले हैं। तो स्पेशली जो Oppo Find X8 Pro है उसमें जो ओवरऑल अंतुतु स्कोर है वो अराउंड 28 लाख प्लस देखने को मिला है। तो 2 लाख ज़्यादा स्कोर यह Vivo X200 Pro में कर रहा है। स्पेसिफिकेशन अगले कुछ दिनों में कंफर्म होने दीजिए, फिर इस पर मैं एक डिटेल वीडियो भी बनाने वाला हूँ specially Vivo X200 series के रिगार्डिंग। साथ में दोस्तों Vivo X200 series अभी Dimensity 9400 चिपसेट के साथ आ रहा है, तो इस हिसाब से इसका प्राइस तो बढ़ेगा ही। लेकिन ये भी लीक्स आ रही है कि जो इसका अल्ट्रा मॉडल है उसमें Snapdragon 8 Gen 4 चिपसेट देखने को मिल सकता है। तो जो अल्ट्रा मॉडल है वो और भी ज़्यादा महंगा होने वाला है। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो वो Xiaomi की तरफ से निकल के आ रही है दोस्तों। Xiaomi 15 Series भी इस मंथ अक्टूबर 23 के आसपास चाइना में लॉन्च हो सकता है। एंड मैंने आपको बताया था कि इसे भी Snapdragon 8 Gen 4 चिपसेट के साथ लॉन्च किया जाएगा। तो इसका एक पोस्टर बाहर आया है जिसमें क्लियरली आप देख सकते हो कि क्वालकॉम ने इस प्रोसेसर का नाम Snapdragon 8 Elite दिया है। तो इससे आप समझ सकते हो कि इसका जो नेमिंग स्ट्रक्चर है वो लैपटॉप प्रोसेसर के जैसा होने वाला है। साथ में इसका अगर मैं बिल्ड की बात कर लूँ तो इसे भी TSMC के द्वारा तैयार किया गया है। यह थ्री एन एम प्रोसेसर है। इसमें टोटल छः कोर्स होने वाले हैं, जिसमें जो दो कोर्स है वो परफॉर्मेंस कोर होंगे, जिसमें जो पीक कोर्स है वो 4.0 गीगा हर्ट्ज पर क्लॉक्ड है। साथ में मैं आपको यही बता दूं कि यह जो Snapdragon 8 Elite है उसमें स्नैपड्रैगन का कस्टम ओरियन आर्किटेक्चर का यूज किया गया है। तो ओवरऑल यह परफॉर्मेंस पैक्ड प्रोसेसर होने वाला है। एंड इसी मंथ क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन समिट भी है, तो पहले उसे होने दीजिए, फिर आगे देखते हैं कि कौन-कौन से स्मार्टफोन में Snapdragon 8 Gen 4 चिपसेट देखने को मिलता है। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज की जितनी भी टेक न्यूज़ थी उसमें से कौन सा न्यूज़ आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ में लाइक करना मत भूलना। एंड रेगुलर बोल रहा हूँ कि इस चैनल का जो रीच है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो वीडियोज़ देखने के साथ साथ दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करो, ठीक है। साथ में आप लोग मुझे ट्विटर इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर सकते हो, उन सब का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो लोग भी नए हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो फिलहाल इस टेक न्यूज़ में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टेक न्यूज़ में, तब तक ले stay safe and bye bye.